हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Be English Tanker में। गाइस, आज जो मैं लेकर आई हूँ paragraph वो है Earth day. इसका हम ऐसे करेंगे जो कि ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को मनाया जाता है पूरे, पूरे देश में, ठीक है। इसकी हम करेंगे translation word to word Hindi में यहाँ पर लिखती जाऊंगी, जो भी मुश्किल वर्ड्स होंगे उसको भी मैं लिखती जाऊंगी। और इसमें आपको मिलने वाले हैं बहुत सारे वर्ड मीनिंग, तो उसको भी आप नोट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा क्योंकि ऐसी ही वीडियो आप तक एवरीडे पहुंचती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Earth day मीन्स पृथ्वी दिवस, ठीक है, पृथ्वी दिवस। World Earth Day is celebrated, ठीक है ना। वर्ल्ड Earth day मीन्स जो दुनिया का पृथ्वी दिवस है, इज के साथ थर्ड फॉर्म दी गई है। सेलिब्रेट होता है मनाना, है ना, तो मीन्स मनाया जाता है का सेंस आएगा। इज के साथ जब भी आपको थर्ड फॉर्म दिखे वो होता है पैसिव, ठीक है। ये है प्रेजेंट सिंपल का पैसिव है। मनाना होता है तो मनाया जाता है का सेंस आएगा, मनाया जाता है ऑन अप्रैल बाईस को एवरी, प्रत्येक साल, प्रत्येक साल, ठीक है, दुनिया का पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। कब? बाईस अप्रैल को। Gaylord Nelson first introduced the concept of Earth Day in the year 1970. Gaylord, ठीक है, नेल्सन, ठीक है, फर्स्ट पहली बार, इंट्रोड्यूस्ड पेशकश की, the concept अवधारणा की, ऑफ the Earth day पृथ्वी दिवस की, इन मीन्स में, the year कौन से साल, उन्नीस सौ सत्तर, नाइनटीन सेवेंटी को उसने पहली बार पृथ्वी दिवस की अवधारणा की पेशकश की, ठीक है। कौन था वो? गेलर्ड नेल्सन। आगे है Earth Day is commemorated worldwide to raise awareness about the ever increasing global warming, freely discuss the adverse effect it has on our day by day lives, ठीक है। Earth Day means World Earth Day, विश्व पृथ्वी दिवस, is commemorated, इसका मीनिंग भी होता है मनाना, ठीक है ना, मनाया जाता है, मनाया जाता है वर्ल्ड वाइड पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में, टू रेज उठाने के लिए, अवेयरनेस जागरूकता, अबाउट मीन्स के बारे में, the ever increasing लगातार, बढ़ने वाला ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, फ्रीली मीन्स खुलकर, डिस्कस चर्चा, the adverse जो इसके प्रतिकूल, ठीक है, जो बुरे इफेक्ट हैं, बुरे जो प्रभाव हैं, इट इसके, it has इसके हैं, कुछ भी होने के लिए हैज लगाया गया है। अगर इसके साथ थर्ड फॉर्म होती तो वो होता पास्ट प्रेजेंट परफेक्ट, है ना, लेकिन अब क्या है, हैज लगाया मीन्स होने के लिए, इसके जो बुरे प्रभाव हैं वो हैं। ऑन आर हमारे प्रतिदिन मीन्स डे टू डे, प्रतिदिन के जीवन में, दैनिक जीवन कह लीजिए, ठीक है, दैनिक, हमारे दैनिक जीवन पर इसके जो प्रतिकूल और बुरे प्रभाव हैं, ठीक है, और जो लगातार बढ़ रहा है ग्लोबल वार्मिंग, उस पर खुली चर्चा करते हैं, ठीक है। इस पर क्या है, पूरी दुनिया में वर्ल्ड वाइड मीन्स इसकी जागरूकता, जागरूकता को उठाने के लिए पूरी दुनिया में इसको मनाया जाता है, ताकि लोगों को पता चले कि इसको मनाते क्यों हैं। अब देखिए साथ में ही है एजुकेट एवरीवन, शिक्षित करना प्रत्येक व्यक्ति को, ऑन how कि कैसे, टू प्रिवेंट रोकना है, और रिपेयर द डैमेज मीन्स ठीक करना इस क्षति को जो भी हुई है, that has already been done, जो हैज ऑलरेडी बीन डन, ये क्या है, हैज का पैसिव है जिसके साथ बीन और डन लगा हुआ है, जो कि पहले ही की जा चुकी है, ठीक है। <clears throat> डन मीन्स करना होता है, की हैज बीन लगा है, की जा चुकी है का सेंस आएगा, क्योंकि ये क्या है, पैसिव है। पैसिव में हमेशा गया या फिर जाना का सेंस आता है, इसका मीनिंग गो नहीं होता है, लेकिन सेंस यही बैठता है, मीन्स किया, कर दिया गया है, किया जा चुका है, इस तरह का सेंस आता है पैसिव में, ठीक है ना। इसमें हम क्या बताना चाहते हैं कि लोगों को शिक्षित करना, प्रत्येक व्यक्ति को कि जो क्षति हुई है उसको कैसे ठीक करना है, कैसे उसको रोकना है, जो कि पहले ही की जा चुकी है। क्लियर है। Various topics like climate change, विभिन्न विषय जैसे जलवायु परिवर्तन, ठीक है, राइजिंग सी लेवल्स मीन्स बढ़ते स्तर समुद्र के, ओजोन लेयर डिप्लेशन, ठीक है, जो ओजोन जो परत है उसमें कमी, और इनडिस्क्रिमिनेट डिफॉरेस्टेशन, अंधाधुंध, अंधाधुंध कटाई किसकी, पेड़ों की, ठीक है। आर ओपनली डिस्कस्ड, आर के साथ मीन्स खुलकर, आर के साथ थर्ड फॉर्म है, है ना, तो ये भी पैसिव है। डिस्कस होता है मीन्स वार्तालाप करना, है ना, मीन्स, uh, uh, जैसे बात करना खुल करके, डिस्कस किया जाता है मीन्स चर्चा की जाती है, इसका सेंस आएगा, ठीक है ना। <clears throat> चर्चा की जाती है ऑन this day, इस दिन पर। क्लियर है? ये देखिए जहाँ से हमने किया था various topic like climate change, जलवायु परिवर्तन, जैसे कि हमारा, अ, परिवर्तन होता है पूरे उसका, अ, पर्यावरण का, राइजिंग सी लेवल्स, बढ़ते स्तर समुद्र के, ओजोन लेयर डिप्लीशन मीन्स जो एक ओजोन लेयर होती है वो भी कम होती जा रही है जैसे जैसे पॉल्यूशन बढ़ता जा रहा है, और इनडिस्क्रिमिनेट डिफॉरेस्टेशन, अंधाधुंध पेड़ों की जो कटाई हो रही है, आर ओपनली डिस्कस, इस दिन, इस Earth day पर ओपनली डिस्कस किया जाता है, ठीक है, इन सब बातों को। मेनी कॉन्फ्रेंसेस, ठीक है, बहुत सारे कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, सम्मेलन, अवेयरनेस प्रोग्राम, जागरूक, ठीक है, कार्यक्रम इत्यादि आर अरेंज, अरेंज, ये देखिए इसके साथ भी थर्ड फॉर्म है, ये भी प्रेजेंट सिंपल का क्या है, पैसिव है। अरेंज करना मीन्स, अ, क्या कहते हैं, आयोजित करना, ठीक है ना, आयोजित किए जाते हैं टू सेलिब्रेट this day, इस दिन को मनाने के लिए, इस दिन को मनाने के लिए बहुत सारे सम्मेलन, जागरूक कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, ठीक है ना। अ फ्यू वॉलेंटियर्स, कुछ स्वयंसेवक, स्वयंसेवक मीन्स खुद की मर्जी से आगे आते हैं, इनको कोई बुलाता नहीं है, इनका खुद का मन करता है कि हम आगे आकर काम करें, उसको कहते हैं वॉलंटियर्स। गो जाते हैं, फर्स्ट फॉर्म है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंस आ रहा है, इसके साथ हमें क्या लगा है, गो, है ना। जाते हैं नियर बाय, पास के इलाकों में, near by areas to plant trees, पेड़ पौधे <clears throat> लगाने के लिए।
ठीक है, ऑन this day, इस दिन पर, इस दिन पर लोग पेड़ पौधे लगाते हैं, बहुत सारे वॉलंटियर आगे आके, वाइल जबकि दूसरे चूज चुनते हैं, टू क्लीन नियर बाय साफ करना, साफ करने के लिए नियर बाय आसपास की सड़कें और जल, ठीक है, जल निकाय। दूसरे जो है वो क्या चुनते हैं, आसपास के इलाकों को साफ करना और जल निकायों के जो विकल्प हैं उनको ढूंढते हैं, ठीक है ना, चूज करते हैं कि हम ये करेंगे। वेरियस एक्सपर्ट्स, जो कि विभिन्न एक्सपर्ट्स जो होते हैं, जो अपने काम में बहुत ही ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं, विशेषज्ञ, ठीक है, ज्वाइन मीन शामिल होते हैं, ज्वाइन हैंड्स हाथ मिलाते हैं, हाथ मिलाते हैं और सीख चाहते हैं, टू क्रिएट, ठीक है, टू क्रिएट पैदा करना, ओपन माइंडफुलनेस खुले दिमाग, खुली मानसिकता, बाय क्रिएटिंग किसके द्वारा, क्रिएटिंग बैनर्स बनाकर, कौन से बैनर जो होते हैं, ठीक है, होर्डिंग जो होती हैं, इस तरह से देखते हैं पहले, ये देखिए, a few volunteers go to nearby areas, जो, जो क्या होते हैं, समय सेवक होते हैं, वो पास के इलाकों में जाकर पेड़ पौधे लगाते हैं इस दिन पर, while others choose to clean nearby roads, जो कि दूसरे हैं जो वो चुनते हैं आसपास के इलाकों को साफ करना, रोड को, और जल निकाय के विकल्प ढूंढते हैं। वेरियस एक्सपर्ट, विभिन्न जो विशेषज्ञ होते हैं <coughs> वो हाथ मिलाते हैं और क्या करना चाहते हैं, <coughs> खुली मानसिकता को पैदा करना चाहते हैं। क्या बनाकर, बैनर बनाकर। आगे देखते हैं, ओरिगेमी प्रोजेक्ट्स, ओरिगेमी जो प्रोजेक्ट होते हैं, लाइक जैसे ओरिगेमी पेपर होते हैं, उससे भी कलाकृतियां बनती हैं, ऑफ वर्क ऑफ आर्ट और कला के कार्य, कला के कार्य करके, जैसे दीवारों पर उन्होंने पानी की वो बना दिया, मतलब लोगों को समझाने के लिए, ठीक है ना। और जो कलर पेपर होते हैं, ओरिगेमी जो शीट्स होती हैं, उससे भी हम कुछ कुछ कलाकृतियां बनाकर लोगों को सिखा सकते हैं। तो इस तरह से वो जागरूकता पैदा करते थे। आर रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो हमारी जिम्मेदारी है, इज है, टू रिपेयर ठीक करना, द डैमेज क्षति को, वी हैव क्रिएटेड जो हमने पैदा की है, टू आवर प्लैनेट अपने ग्रह पर। ठीक है ना, हमारी क्या जिम्मेदारी है कि अपने ग्रह पर जो हमने क्षति पैदा की है उसको ठीक करना। The more we take from the environment, जितना ज़्यादा हम, वी के साथ फर्स्ट फॉर्म लगी है, टेक मीन्स लेते हैं, फ्रॉम मीन्स से, वातावरण से, ठीक है, जितना ज़्यादा हम वातावरण से लेते हैं, द मोर उतना, वी हैव टू हमें, कंट्रीब्यूट योगदान करना पड़ता है। पड़ता है का सेंस क्यों आया? क्योंकि यहाँ पर हैव टू है, ठीक है, हैव टू मीन्स किसी भी काम को करना पड़ता है। जितना हम वातावरण से लेते हैं उतना हमें योगदान करना पड़ता है, किसमें? वातावरण में। वातावरण में हमें उतना ही योगदान करना पड़ता है। सो इट इज द ड्यूटी, इसलिए यह है हमारा कर्तव्य, कर्तव्य ऑफ एवरी इंडिविजुअल, प्रत्येक व्यक्ति का, मस्ट जरूर, must make the make that extra, must make that extra effort कर, करना, ठीक है, एक्स्ट्रा मीन्स अतिरिक्त, एफर्ट प्रयास करना, टू सेव बचाने के लिए वातावरण को। आप इसको समझते हैं, ठीक है ना। <coughs> The more we take from the environment, जितना हम वातावरण से लेते हैं उतना हमें योगदान वातावरण को करना पड़ता है। सो इसलिए ये हमारा कर्तव्य है प्रत्येक व्यक्ति का कि वो अतिरिक्त प्रयास करे वातावरण को बचाने के लिए, जरूर प्रयास करे, ठीक है ना। तो ये क्या है, बहुत ही अच्छा ऐसे था अर्थ, अर्थ के ऊपर, जो कि 22 अप्रैल को मनाया जाता है। किस लिए? ताकि हम अपने वातावरण को, हम अपने आसपास के जितना भी एरिया है उसको साफ रखें, प्लांट्स लगाएं। तो आई होप ये वीडियो अच्छा लगा गाइस, तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। गॉड ब्लेस यू।